Hello guys, welcome back to another video. आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि Rrb Group D का जो अपकमिंग एग्जाम है क्या वो 23 फरवरी से स्टार्ट होगा, जैसा कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आया था। और आज की इस वीडियो में ये भी देखेंगे कि जो ग्रुप डी की कट ऑफ है वो आरआरबी एनटीपीसी की तरफ postwise जाएगी या नहीं। ये दो मेन पॉइंट इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। Rrb Group D की ऑफिशियल नोटिफिकेशन में पैरा नंबर 14 में आपको रिक्रूटमेंट प्रोसेस से डिटेल मिल जाएगी। इसमें जो सेकंड पॉइंट है लिखा है the entire recruitment process shall involve computer based test, physical efficiency test, document verification और मेडिकल एग्जामिनेशन। तो इसमें ये 4 स्टेप हैं इस एग्ज़ाम को। देखिए जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है उसका ये सिलेबस है, जिसमें आपको टोटल 90 मिनट यानी कि डेढ़ घंटे में जो ऑनलाइन एग्जाम होगा टाइम मिलेगा और 100 क्वेश्चन करना होगा। 100 क्वेश्चन आपको डेढ़ घंटे में ऑनलाइन करने होंगे। और इसमें जनरल साइंस के 25 क्वेश्चन आएँगे, मैथ के 25 क्वेश्चन आएँगे और जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग के 30 क्वेश्चन है, 30 क्वेश्चन है और जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर के 20 क्वेश्चन है। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इसमें रीजनिंग के आएँगे और उसके बाद मैथ के, जनरल साइंस के और जनरल अवेयरनेस के 20 क्वेश्चन। 100 क्वेश्चन है, 90 मिनट में आपको करना होगा। और इस नोटिफिकेशन में कहीं भी नहीं लिखा है कि ये आपको postwise इसमें कट ऑफ आएगी, कहीं भी नहीं लिखा है। तो ये आरआरबी जो एनटीपीसी में हुआ इसमें बिल्कुल भी नहीं होगा। इसमें निगेटिव मार्किंग रहेगी वन बाई थर्ड की जो ऑनलाइन एग्जाम होगा, और राइट आंसर होने पे 1 मार्क्स मिल जाएगा आपको। उसके बाद ये सिलेबस है mathematics, general intelligence, reasoning, science का। साइंस टेंथ लेवल तक की आएगी, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो। और इसके बाद जो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा उसके बारे में है यहाँ पर, जो हमारा ऑनलाइन टेस्ट होगा उसे पास होने के बाद आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा। और ऑनलाइन टेस्ट में जितने भी कैंडिडेट पास होंगे उनसे 3 टाइम्स इसमें बुलाया जाएगा। जैसा कि आपको पता है इसमें 1 लाख से ज़्यादा वैकेंसी है तो उसका 3 टाइम कर लेना, यानी कि 3 टाइम वैकेंसी में कैंडिडेट आएँगे। लगभग 3 लाख से ज़्यादा कैंडिडेट इसमें पास होंगे, जो इसमें बिल्कुल क्लियर कट लिखा है। तो फिजिकल एफिशिएंट, एफिशिएंसी टेस्ट में आपका इसमें मेल और फीमेल दोनों का अलग-अलग टेस्ट होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले लेना, टाइम वेस्ट नहीं करूँगा आपका। और जो इसका postwise सिलेक्शन है वो भी मैं बता देता हूँ आपको। देखिए जब आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट हो जाएगा तो ये पोस्टें हैं, इसमें टोटल 17 पोस्ट हैं। Assistant, workshop assistant, bridge assistant, C N W, ये सारी पोस्टें हैं। तो इसके अकॉर्डिंग आपको ये पोस्टें मिलेगी। डिपेंड करता है आपने उसमें पोस्ट प्रेफरेंस क्या दिया है और आपके मार्क्स कितने हैं। ये आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के बाद होता है, यानी कि जो पीटी होता है उसके बाद ये डिसाइड होता है कि आपको कौन सी पोस्ट मिलेगी और आपने उसमें क्या पोस्ट प्रेफरेंस रखा है, उसके अकॉर्डिंग ये सब चलता है और आपकी क्वालिफिकेशन भी देखी जाती है। तो ये सभी चीज़ें आपको किसके बाद मिलेगी, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के बाद मिलेगी। ये नहीं कि आपने सी बी टी 1 दिया उसके बाद आपका postwise कट ऑफ आ गया, इसमें इस एग्ज़ाम में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। अब बात करते हैं कि क्या एग्ज़ाम आपका 20 थ्री फेब से स्टार्ट होगा या नहीं। देखिए, कल के ही इंटरव्यू में जो आरआरबी के चेयरमैन थे उन्होंने बिल्कुल साफ कर दिया है कि आरआरबी एनटीपीसी का एग्ज़ाम बिल्कुल टाइम पर होगा, यानी कि आपको पता है चौदह फरवरी से अट्ठाईस फरवरी के लगभग इसका एग्ज़ाम होगा। और जो N T P C C B T two का रिजल्ट है वो मार्च में जारी कर देंगे, मार्च में जारी कर देंगे। यानी कि इससे ये बिल्कुल क्लियर है कि जो RRB Group D का एग्ज़ाम है वो तेईस फरवरी से स्टार्ट हो जाएगा और ये डिले नहीं होगा, यानी कि पोस्टपोन नहीं होगा। तो अभी आप पर वन मंथ का टाइम है, इसमें आप प्रिपरेशन अच्छी तरह कर सकते हो। अब ये ना सोचो कि ये EXPOSTPONE होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। और जैसा कि आपको पता है एसएससी के भी EXPOSTPONE नहीं हुए हैं, जो सीजीएल मेंस के एग्ज़ाम हैं। बस जो उनका लेवल सिक्स का था, कोई फेज़ सिक्स का या फेज़ नाइन का, वो पोस्टपोन्ड हुआ है। वो भी कोविड की वजह से नहीं, इलेक्शन की वजह से हुआ है, जो चौदह से अट्ठारह के बीच में इलेक्शन है फरवरी में। लेकिन ये एग्ज़ाम कब से है? तेईस फेब से है, तो ये बिल्कुल भी पोस्टपोन्ड नहीं होगा। तो आप अपनी प्रिपरेशन बिल्कुल ज़ोरों शोरों से जारी रखें, क्योंकि अब वन मंथ ही बचा है आप पर। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक कर सकते हैं और चैनल पर फर्स्ट बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.